Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ पे मैं पानी पी रही हूँ और ये मेरा पांचवा गिलास पानी है। तो मेरा एक लीटर से ऊपर पानी हो गया है। मतलब वर्कआउट करने से पहले मैं एक लीटर से ऊपर ही पानी पी लेती हूँ। और एक मैंने मैंगो खाया, एक छोटा मैंगो खाया मैंने। मैंगो बहुत खाना नहीं चाहिए बट मेरा फेवरेट है। और घर में इतना सारा मतलब फल के तौर पे मैंगो ही भरा पड़ा है, आठ किलो दस किलो ऐसे हस्बैंड ला के रख देते हैं। तो मेरा तो देख देख के इतनी लालच आ रही है, मैं क्या ही बताऊँ। तो बहुत ज़्यादा तो नहीं बट मैं एक नॉर्मल खा ली हूँ। और ऐसे तो मैं पीस पीस करके खाती हूँ, डेली खा रही हूँ, बट मैं पीस पीस, एक पीस दो पीस ऐसे करके खाती हूँ। लेकिन आज मैंने एक खाया, बहुत छोटा साइज़ था। तो उसको खाने के थोड़ी देर बाद ये मैं अपना वर्कआउट स्टार्ट कर दी हूँ। स्ट्रेचिंग किया और अभी मैं वर्कआउट कर रही हूँ, जंपिंग जैक कर रही हूँ। जंपिंग जैक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बहुत सारे। तो इसको मैं आ, सोचती हूँ कि मैं कर ही लूँ। तो मैं तीस तीस का तीन सेट इसका करती हूँ। और आप लोग चाहे तो और भी मतलब कर सकते हैं। आ, वैसे मैं जब मैं जिम में करती थी तो मैं पचास पचास का तीन सेट करती थी। <laughs> अभी मतलब पचास में कचूमर निकल आता है, <laughs> बट सही है। तो अभी ये सारे वर्कआउट जो हैं दीवार पर ऐसे करके, ये हाइनिस बोलते हैं इसको। और इसका मैं हंड्रेड हंड्रेड का तीन सेट करी हूँ, ठीक है। ये हंड्रेड हंड्रेड का मैंने किया है। इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। पूरी बॉडी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से वाइब्रेट हो रही है। तो इससे जो है ना चर्बी जो हमारी है ना बहुत ही अच्छी तरह से मेल्ट होती है, ठीक है। तो इसका तीन सेट किया करें आप लोग। जिनसे भी हंड्रेड नहीं होता है पचास पचास कर लिया करें चार सेट, ठीक है। बट धीरे धीरे करके बढ़ा देना आप, ओके। उसके बाद से ये वाला भी मैंने हंड्रेड हंड्रेड का तीन सेट किया था। और ये है आज मतलब seventy five days hard challenge का मेरा ग्यारहवां दिन है। ग्यारह दिन हो गया मुझे आ, सब करते हुए। और कोई ना आ, आप जो वर्कआउट है मैं बार बार आप लोगों से बोलती हूँ कि हर रोज़ अलग अलग ही करिएगा, ठीक है। जैसे देखो मेरी वीडियो जा रही है ना, तो हर रोज़ मैं अलग अलग exercise करती हूँ। तो जैसे जब भी आप देख रहे हो तो तीन बजे मेरी वीडियो जाती है। ये जो अभी वर्कआउट कर रही ना मैं, इसका बीस बीस का तीन सेट या फिर चार सेट आप कर सकते हैं, ठीक है। मैंने तो तीन किया था I think, हाँ तीन ही किया था बीस का। देखने में बहुत ईजी लग रहा है, जब आप करोगे तब पता चलेगा। ये ये वाला जो अभी कर रही है ना, ये बहुत टफ है, इतना दर्द होने लगता है ना पैर। और और इसका बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे बैक साइड हो गया, जांघों के लिए हो गया, पेट के लिए हो गया। एक exercise के बहुत सारे फ़ायदे।
और ये वाला भी साइड फैट के लिए बहुत सही है और पेट के लिए। हाँ तो मैं ये बोल रही थी कि वीडियो मेरे तीन बजे जाती है, तब तक आप लोग का भी रूटीन आधा ख़त्म हो गया होता है है ना। तो आप नेक्स्ट डे ये वाली जो exercise मैं कर रही हूँ, आज जो मैं वर्कआउट कर रही हूँ वो नेक्स्ट डे आप लोग किया करो, ठीक है। फिर जो मैं नेक्स्ट डे आप लोग वीडियो देखते हो तो वो वो वाली exercise उसके नेक्स्ट डे किया करो, ठीक है। इसी तरह से हो पाएगा और सही है फिर, मतलब इससे ये रहेगा ना आपके लिए आसानी हो जाएगी, आप सोचोगे नहीं कि आज क्या करें, आज क्या करें, आज कौन सा वर्कआउट करें, है ना। तो वीडियो देख करके आप आसानी से कर सकते हो। सबका तीन सेट चार सेट जितना आपसे हो जाता है, तीन सेट होता है तो तीन सेट किया करो ट्वेंटी ट्वेंटी का या फिर तीस तीस का, और या तो फिर आप आ, चार सेट कर लो तो भाई और भी अच्छा है। <laughs> बट चार सेट थोड़ा सा टफ हो जाता है, बहुत ही टफ हो जाता है, थोड़ा ही नहीं। <laughs> और ये वाला जो वर्कआउट है ना, ये तो इतना इतना अच्छा है ना, तो इसलिए मैं इसको हर दूसरे तीसरे दिन मैं कर रही हूँ, क्योंकि ये बेली फैट के लिए है, पेट के लिए है, मतलब आप देख सकते हैं पूरा पेट पर ही इसका असर जाता है। और ये बहुत डिफ़िकल्ट है देखने में, मतलब ऐसा लग रहा है कि हाँ कितना मज़ा आ रहा है, मज़े वाला exercise है, बट ऐसा नहीं है। जब आप करो तब समझ में आएगा। मैं अभी आ, मेरा कमर दर्द हो रहा है, आज मैंने बहुत सारा वर्कआउट किया था ऐप्स के लिए, पेट के लिए, तो मेरी कमर में आज पेन हो रहा है, तो अभी मैं दो दिन नहीं करूँगी, मतलब exercise में शामिल करूँगी ऐप्स का वर्कआउट, बट बहुत थोड़ा सा करूँगी। आज मैंने कुछ ज़्यादा ही किया था तो मेरी कमर पेन कर रही है। इस तरह से उठ करके हाथों को वहाँ पे टच करना है पैर के बीच में, ठीक है। मेरा जो फैट है ना, काफ़ी टाइम से मैं कर रही, अब वो इतना ज़िद्दी हो गया ना कि जल्दी से कम नहीं हो रहा है, मुझे बहुत झेला रहा है। आप लोग देख सकते हो मेरी मेहनत, आप लोग देख रहे हैं, आप लोग के सामने है, है ना। बहुत सारे लोगों को मैं देखती हूँ कि मतलब बहुत थोड़ा सा नॉर्मली तीस मिनट का वॉक करेंगे और थोड़ा सा डाइट कर लेंगे, बस उसी में उनका बहुत सारा वेट वेट कम हो जाता है। और मुझे देखो, मैं इतना स्ट्रगल कर रही हूँ, मैं सच में मतलब कभी-कभी मेरा जी ना एकदम ऊब जाता है कि मतलब क्या है, बॉडी क्या हो गई है, क्या हो गया है, मतलब मेरा ही इतना टाइम क्यों लगता है। <laughs> सच में मैं कभी-कभी सच में मैं परेशान हो जा रही हूँ, बट कोई ना, यही होता है कि मतलब डेली करते रहना है, डेली करते रहेंगे, नहीं ज़्यादा थोड़ा ही कम होगा, स्लोली कम होगा, लेट लपेट जो भी है, बट होगा तो, बढ़ेगा तो नहीं, तो इसलिए कंटिन्यू रखना है इसको, कोई ना। चलो बाकी का वर्कआउट मैं कर लेती हूँ, क्योंकि सारा वर्कआउट दिखाने मिलता है वीडियो में।
थक गई बिल्कुल। अभी तीस तीस सेकेंड का लास्ट में मैंने प्लान किया, चार सेट। कपड़े देखो गीले हो रखे हैं बिल्कुल। अब थोड़ा सा करेंगे काम वाम किचन का, उसके बाद से आके नहाएँगे। आज वर्कआउट थोड़ा जल्दी हो गया।
इतना मेहनत करना पड़ता है। डेढ़ लीटर पानी कंप्लीट हो गया है मेरा। अभी आधा लीटर और पी लेंगे तो अभी दो लीटर हो जाएगा। मतलब नौ बजे तक दो लीटर पानी कंप्लीट। तो चलो मिलते हैं थोड़ी देर में आप सबसे।
तो ये है मेरा ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में लिया है मैंने भुनी मूंगफली, भुना हुआ चना, और उसमें मैं दो तीन कलियाँ लहसुन का कूच करके और एक हरी मिर्च कूच करके डाल देती हूँ और एक छोटा सा मतलब मीडियम मतलब उसको इसमें डालने भर को, मेरे खाने भर को कच्चा प्याज मतलब वो भी डालती हूँ। तो ये मैंने ब्रेकफास्ट में ले लिया था। ये मैं यहीं किचन में रख के खा रही हूँ क्योंकि अभी रोटी जस्ट बनानी है और टाइम नहीं है मतलब बैठ के खाऊँ, तो दोनों काम यहीं हो जाएगा।
हेलो। नहा वहा लिए हैं, काम वाम सारा फिनिश हो गया है और टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह। और ब्रेकफास्ट में मैंने वही चना और मूंगफली लिया था, प्याज वगैरह डाल के, वो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, <laughs> बहुत टेस्टी लगता है मुझे। तो वो मैंने खा लिया है और पेट बिल्कुल भरा हुआ है। तो अभी आ, देखो लंच कब तक करती हूँ, जब भूख लगेगा तब करेंगे। फ़िलहाल तो मैं अपना पानी अभी पी रही हूँ और दो लीटर से ऊपर पानी हो गया है, करीब ढाई लीटर हो गया है।
पढ़ लेते हैं थोड़ा सा बुक। और इसमें क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देखो, आप जितनी ही प्रसन्नता प्राप्त करने का इरादा रखते हैं उतनी ही आपको प्राप्त होती है। तो भाई अपने जो इरादे हैं ना उसको बढ़ा दो, ढेर सारा कर दो प्रसन्नता का। <laughs> मतलब इनके कहने का मतलब है कि हमेशा पॉजिटिव सोचो, बी पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव सोचो। पॉजिटिव सोचोगे तो पॉजिटिव चीज़ें होंगी। तो अपने जो विचार हैं, जो थॉट्स हैं, उसको नेगेटिव वे में मत लेकर के जाएं, ठीक है। अगर कुछ आपके साथ मतलब मानते हैं गलत हो भी रहा है, कुछ मतलब सुख और दुख ज़िंदगी का हिस्सा है, लगा रहता है सारी चीज़ें, तो कुछ गलत हो भी रहा है तो भी आप लोग आप सोचो कि पॉजिटिव तरीके से सोचो कि ऐसे आज है ठीक हो जाएगा, कुछ टाइम में ठीक हो जाएगा, कल ठीक हो जाएगा, परसों ठीक हो जाएगा। पॉजिटिव सोचो तो इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। और ये सब करने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए होती है। मैं बोल तो रही हूँ बट मैं खुद भी ऐसी हूँ कि मतलब जब टेंशन रहता है तो बस वही सोचती रहती हूँ। <laughs> तुरंत उस टेंशन से निकलना पॉसिबल नहीं होता है, बट हमें कोशिश करते रहना चाहिए।
चलो मैं पढ़ लेती हूँ, फिर मैं मिलूँगी आप सबसे, ठीक है? नहीं तो आप लोग सोचोगे कि फालतू का बुक्स पढ़ के हमें बोर करती हैं। <laughs> ऐसा है क्या? <laughs> आप लोग बोर होते हो मेरे से? <laughs> मुझे नहीं लगता आप लोग बोर होते होंगे, है ना? मैं बोरिंग टाइप ही की हूँ क्या? ना, ऐसा नहीं सोच रहे होंगे आप लोग तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, मुझे पता है, बहुत प्यार करते हो आप लोग, सब लोग I love you, I love you, love you, love you, love you, सब लोग लिखते हो आप लोग। मज़ा आ जाता है आप सबके कमेंट्स पढ़ के ना, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी मिलती है मुझे, बहुत रियली अच्छा लगता है। Thank you so much कि आ, आप सब मेरी लाइफ में हो और आप लोगों से बातें करना, आप लोग के कमेंट्स मैं रीड करती हूँ तो वो बात करना ही हुआ, बहुत अच्छा लगता है मुझे। ऐसे ही करना चाहिए, मतलब आ, अपने से किसी को तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, अपनी वजह से किसी को तकलीफ़ ना हो, तो अपने ऐसे थॉट्स रखने चाहिए, अपने ऐसे व्यवहार रखने चाहिए कि अगले को आपसे ऊर्जा मिले, आपसे एनर्जी मिले। मतलब अगला अगर मिल रहा है तो ये ना सोचे अरे ये कहाँ से मिल गए। मतलब होता है ना, कोई कोई पर्सन ऐसे होते हैं कि मिलते हैं तो ऐसा होता है कि अरे ये कहाँ से मिल गए। <laughs> तो वो ऐसा बना रखे हैं खुद को कि मतलब उनसे मिल कर के ऐसा होता है। और कोई कोई ऐसा होता है मिल के अरे बाप रे बाप हमारे तो भाग ही खुल गए, ऐसे वर्ड्स निकलते हैं मुझसे। या फिर ऐसे निकलता है अरे आज सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से कैसे निकल आया, है ना। तो मतलब ऐसे वर्ड्स स्पेशल लोगों के लिए निकलता है जिनसे हमें एनर्जी मिलती है, जिनसे मिल के हमें खुशी होती है, जिनके विचार व्यवहार अच्छे होते हैं, जो लोग बहुत अच्छे होते हैं, उनसे मिल के हमें ऐसी पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। तो आप हम मतलब हमें भी ऐसे पॉजिटिव रहना चाहिए, हमारे व्यवहार हमारे विचार को हमें पॉजिटिव रखना चाहिए कि लोग हमसे मिले तो प्रसन्न होए, ना कि दुखी होए, है ना। सही बोल रही ना? <laughs> चलो ठीक है, मैं बुक्स पढ़ लेती हूँ और पूरा फ्री टाइम है मेरा अभी, ग्यारह पैंतालीस हो रहा है, तो मैं अपना आराम से बुक पढ़ लेती हूँ। तब तक लंच वंच का टाइम होगा तो फिर मिलेंगे आप सबसे, ठीक है। डायरी भी मेंटेन करनी है क्योंकि अभी मॉर्निंग से कुछ लिखा नहीं है मैंने। ओके।
तो ये है मेरा आज का लंच। चुकंदर लिया है, ये अरवी की सब्ज़ी है और ये मूंग दाल है और ये जो चावल है वो ब्राउन राइस है, ठीक है। और दही लिया है मैंने। और आजकल का दही इतना टेस्टी लग रहा है ना, पता नहीं क्यों, मतलब बहुत मज़ा आता है। मतलब मैं तो कुछ भी नहीं डालती हूँ, हालांकि दही में नमक डाल के खाना चाहिए क्योंकि मीठा तो खाना नहीं है मुझे। तो बट मैं नमक भी नहीं डालती हूँ, बिना नमक के ही बहुत टेस्टी लगता है। और मैं जो दही है एक दो चम्मच ऐसे चावल में मिला करके खा रही थी। मतलब दही के साथ, चावल के साथ किसको पसंद है? <laughs> मुझे तो अच्छा लगता है। हमारे वहाँ गोरखपुर साइड में दही चूरा फ़ेमस है, फ़ेमस डिश है, बहुत मज़े से सब कोई खाता है। तो दही चूरा हो गया, ये भी हम लोग के यहाँ मतलब बहुत खाया जाता है। तो चावल में भी हम मिला करके खाते हैं, अच्छा लगता है। तो चलो फटाफट से खा लेते हैं और फिर मिलते हैं आपको सीधा शाम को। सो फ्रेंड्स, तो अभी शाम के बज रहे हैं पाँच बज के उनतालीस मिनट हो रहा था। मैं आ गई हूँ पार्क में अपना बाहर का वर्कआउट जो है कंप्लीट करने, आउटडोर वर्कआउट। और मैं मैं ना दोपहर में सो गई थी, सोने के बाद फिर मैं किचन में आ गई क्योंकि लेट हो गया था, लेट सोकर उठी थी तो नाश्ता बनाने के लिए आ गई थी। तो मैं वो सूट नहीं कर पाई हूँ क्योंकि मैं आ, मतलब खाने के बाद जो गर्म पानी पीती हूँ ना, वो मैं गर्म पानी पी हूँ, किचन में ही पी ली थी, उसके बाद से फटाफट से नाश्ता बना लिया, वो सूट नहीं कर पाई। ओके, क्योंकि खाने के बाद दो तीन घंटे बाद मैं गर्म पानी ही सीधा पीती हूँ।
पार्क से आ रहे हैं जस्ट, बहुत गर्मी लगी है। यहाँ बारिश नहीं हो रहा लखनऊ में, पता है हर जगह बारिश हो जा रही है बट यहाँ बारिश नहीं हो रहा। दो ही दिन बारिश हुआ था, वो भी बहुत कुछ खास नहीं बारिश हुआ था, तेज़ बारिश नहीं हुआ था। तीन दिन से मौसम बना हुआ है, बादल घिरे हुए हैं बट बारिश नहीं हो रहा <laughs> पता है। तो अभी हम जस्ट आए हैं पार्क से, प्यास लगी हुई थी बहुत तेज़ की। पचास मिनट वॉक किया है आज। पानी भी साढ़े तीन लीटर पूरा हो गया है। और अभी टाइम हो रहा है छः बज के अड़तालीस मिनट हो रहा है।
सो फ्रेंड्स, तो ये है डिनर टाइम और ये है बेसन का चीला। बेसन का आप लोग सोच रहे होंगे ये चीला है कि पकौड़ा है क्या है, तो नहीं, बेसन है। और इसमें मैंने बेसन क्या, मैंने चना जो होता है ना, चने का दाल, उसको मैंने भिगोया हुआ था और उसमें जीरा, लहसुन और हरी मिर्च और हल्दी थोड़ी सी पीस करके डाल दिया था, नमक उसमें ऐड कर दिया था। और एकदम थोड़ा सा एक चुटकी भी मतलब नहीं था घी तवे पर लगा के, मतलब बस एक होता है ना कि पोत देना तवे में, तो वैसे मैंने लगा करके वो कर दिया था। और बस उस पर ये एक चीला मैंने बना लिया था, मोटे मोटे में बना लिया था क्योंकि पतला रहता ना तो वो टूटता है, इसमें खुश्की टाइप का रहता है ना, लहसुन नहीं होती ना बेसन में, तो उसको खा लिया था। और अभी ये करीब दस बज रहा है, हाँ दस बज रहा है, तो मैं अभी मैं पी रही हूँ मतलब पानी अपना ये जो कंप्लीट कर रही हूँ, चार लीटर में थोड़ा सा बचा हुआ था मेरा, तो उसको मैं कंप्लीट कर रही हूँ। और अब वीडियो को भी यहीं पे एंड करते हैं, सारा रूटीन हो गया कंप्लीट, ठीक है। तो न्यू होंगे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं कल के ब्लॉग में, ठीक है। Tata bye bye, love you guys, take care, see you soon, bye bye.